हम कई तरह के लोगों से मिलते हैं और जब हम उनसे पर्सनली बात करते हैं तो उनको बात करने के तरीके से हमें पता चलता है कि वो किस माइंडसेट के हैं। हमने अभी तक ये समझा है कि चार तरह के माइंडसेट के लोग हो सकते हैं, या तो वो जॉब कर रहे होंगे, सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे, बिजनेसमैन होंगे या इन्वेस्टर होंगे। पर वो क्या कर रहे हैं इससे आप ये पता नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली वो किस कैटेगरी में आते हैं। हाउएवर अगर वो बात करते हैं तो उनके बात करने के फील से आपको पता लग जाएगा कि वो किस सेक्शन के अंडर काम कर रहे हैं और वो क्या है एग्जैक्टली। हम उनके बातों से ये पता कर सकते हैं कि वो अभी या आने वाले टाइम में फाइनेंशियली फ्री होने वाले हैं या नहीं, या बस वो ज़िंदगी भर काम करते रहेंगे और वैसे ही रहेंगे। कहीं आप उनमें से तो एक नहीं है। अगर आप उनमें से एक हैं या फिर आपके जानने वाले उनमें से एक हैं तो आप जल्द ही इस जाल से आज़ादी ले सकते हैं और वो आज़ादी लेने का तरीका इस वीडियो में है। लेकिन सबसे पहले समझना जरूरी है कि क्या सचमुच आप उस जाल में फंसे हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरा चैनल my Motivation Guru में। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि वो क्या फील है, किस तरह से हम किसी, किसी के बात करने के तरीके से यह पता कर सकें कि वो क्या एम्प्लॉय सेक्शन में आता है, सेल्फ बिजनेसमैन है या वो बिजनेसमैन है या इन्वेस्टर है, और क्या वो आने वाले समय में फाइनेंशियली फ्री होगा या नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले हम इन शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं, फिर हम डिटेल में समझेंगे। इन शॉर्ट में सबसे पहला हमारा जो टाइप का पीपल है वो है एम्प्लॉय। एम्प्लॉय को जो रिक्वायरमेंट होती है वो सबसे पहले बात करने के तरीके से समझ आएगा जब वो कहेगा कि मुझे एक सेफ सिक्योर्ड नौकरी चाहिए जिसमें अच्छा पैसा हो और अच्छा बेनिफिट मिले। उसका स्टेटमेंट यही होगा या इस स्टेटमेंट का कि आगे पीछे ही वो घूम रहा होगा। वहीं दूसरी तरफ अगर वो सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है तो उसके मुंह से वही आवाज़ आएगी कि घंटे के तो मुझे इतने रुपए मिलने चाहिए या फिर एक दिन का मेरा इतना काम का इतना रुपया बनता है। मतलब वो घंटे के हिसाब से अपने आप को इवेल्युएट करेगा, इवेल्युएट कर रहा है और, और वो अब उसने मुंह से उसने कह दिया कि मैं इस काम को बेहतर तरीके से कर सकता हूं और मेरी, मेरा इतना रेट है। मतलब वो सेल्फ एम्प्लॉयड कैटेगरी में आ रहा है। अगर किसी के स्टेटमेंट से ये बात निकलती है कि कोई लड़का मिलेगा जो मेरा काम कर दे, या कोई, अ, मजदूर मिल जाए, कोई इंजीनियर मिल जाए, कोई डॉक्टर मिल जाए जो मेरा काम कर दे, अगर वो इस तरह के स्टेटमेंट को यूज़ करता है तो वो बिजनेसमैन कैटेगरी में है। और जो इन्वेस्टर होगा वो अपने आप कहेगा कि यार पैसा मैं लगाऊंगा लेकिन फ़ायदा कितना होगा ये बताओ। मतलब अब इन शॉर्ट में हम चारों को बोल रहे हैं। पहला वाला बोल रहा है जो, जो जॉब कर रहा है वो कहता है कि मेरी सैलरी और पर्क्स अच्छे होने चाहिए। दूसरा कैटेगरी है जो सेल्फ एम्प्लॉयड है वो कहता है कि मेरा पर आवर का चार्ज या पर प्रोजेक्ट का चार्ज इतना है और मैं उसमें बेहतर काम करता हूँ। तीसरे तरह की जो मेंटालिटी है जो बिजनेसमैन की है वो कहता है कि क्या कोई ऐसा बंदा मिलेगा जो मेरा ये काम कर दे। और चौथे तरह की मेंटालिटी है वो कहता है कि मेरे पास इतना पैसा, पैसा लगाऊंगा तो मुझे रिटर्न कितना मिलेगा। मतलब ये इन्वेस्टर है।
नो मैटर कोई भी किसी भी कैटेगरी में काम कर रहा हो, लेकिन उसके बात करने के अंदाज से हमें तो ये पता चल जाता है कि वो एम्प्लॉय है सेल्फ एम्प्लॉयड है बिजनेसमैन है या इन्वेस्टर है। और अगर वो बिजनेसमैन या इन्वेस्टर है तो उस केस में वो आने वाले टाइम में फाइनेंशियली फ्री होगा। लेकिन और हम ज़्यादा इन डेप्थ में स्टडी करते हैं और मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ कुछ इस तरह से। लाइक सबसे पहली कैटेगरी थी जो हमारी एम्प्लॉय की थी, और उस एम्प्लॉय कैटेगरी में यानी कि जो भी जो भी पर्सन है वो सोचता है कि मैं एक अच्छा एम्प्लॉय हूँ, उसके माइंडसेट से ये बात निकलती है सिक्योरिटी की, जॉब सिक्योरिटी की और हाई पे आउट की, जो मंथली पेमेंट का वो उम्मीद करता है। अगर हम बहुत इन डेप्थ में इस चीज़ को बात करें या सोचने की कोशिश करें कि भाई तुम जॉब सिक्योरिटी क्यों चाहते हो, तो वो अपने आप थोड़ी देर में एक डर का आभास दिखाएगा। वो खुद कहेगा यार जॉब नहीं होगी तो मैं तो मर जाऊँगा। उसके अंदर कोई ना कोई एक फियर होगा। वो फियर क्या है? जॉब खोने का डर, या फिर पैसे ना आने का डर, या फिर बिल्कुल बैंकरप्ट होने का डर। इस तरह के लोगों से जब आप बात करेंगे तो आपको पता चलेगा, वो अपने स्टेटमेंट में कहेंगे भाई मैं उतना ज़्यादा पैसे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। उनको कोई भी नया आइडिया बताएँगे वो कहेंगे मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं, मैं पैसे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। बिकॉज वो अपने लाइफ में सिक्योरिटी को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं मनी से। इस तरह के माइंडसेट वाले लोग किसी भी कंपनी के अंडर काम कर सकते हैं और वो उनको सिक्योरिटी जो प्रोवाइड की जाती है वो सिक्योरिटी एक कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट के द्वारा प्रोवाइड की जाती है कि आप अगर इस तरह से अटेंडेंस बेनिफिट्स करते हो, काम करते हो, तो आपको इतनी सैलरी पर मंथ मिलती रहेगी और इसके बाद इसके साथ आपके हेल्थ इंश्योरेंस हैं या अदर पर्क्स भी हैं जो आप अवेल करेंगे। इनके लिए एक्स्ट्रा मनी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये एक फिक्स्ड मनी की सिक्योरिटी दे दीजिए और ये काम करते रहेंगे ज़िंदगी भर। और ये खुद ही उस पूरे सिस्टम का एक पार्ट बनते हैं, मतलब वो खुद ही सिस्टम है, वो काम कर रहे हैं, एक वर्किंग फोर्स है। अब चलते हैं दोस्तों दूसरी तरह की कैटेगरी पे। जो दूसरी तरह की कैटेगरी थी वो कैटेगरी थी सेल्फ एम्प्लॉयड की। सेल्फ एम्प्लॉयड लोग जो हैं वो उनके मन में होता है मैं अपना बॉस खुद हूँ और ये सारे काम जो करेंगे वो खुद ही करेंगे। वो समझते हैं कि भाई वो काम कोई भी हो सबसे परफेक्शनिस्ट मैं ही हूँ और मेरे से बढ़िया काम कोई नहीं कर सकता। इस तरह की मेंटालिटी के लोग बहुत मेहनती होते हैं। मेहनती होने के साथ साथ बहुत सारा स्किल्स भी लेते हैं और स्किल्स लेके उस स्किल्स के थ्रू पैसा कमाते हैं, उस स्किल्स के थ्रू ही वो चार्ज करते हैं। और उन्हें ये भी पता है, वो जानते हैं कि अगर मैं अच्छा काम नहीं करूँगा तो मैं अच्छे पे आउट लेने का हकदार नहीं हूँ। इस तरह के लोग सेल्फ एम्प्लॉयड कहलाते हैं और स्मॉल बिजनेसमैन हो सकते हैं। अब हम फिर से डर की बात करते हैं, एम्प्लॉई वाले में और सेल्फ एम्प्लॉयड में, यानी जब वो एम्प्लॉई हैं, जॉब कर रहे हैं, उनके अंदर का डर अलग है। उनके अंदर का डर है कि वो पैसा नहीं कमाएँगे और इस चीज़ के लिए वो सिक्योरिटी चाहते हैं, जॉब सिक्योरिटी चाहते हैं। परंतु दूसरी तरफ जो सेल्फ एम्प्लॉयड कैटेगरी में आते हैं वो इसी फियर को दूसरी तरह से देखते हैं और वो अपने स्किल्स को इन्हांस करते रहते हैं। जैसे डॉक्टर्स, लॉयर्स, ये अपने स्किल्स को इन्हांस करते रहते हैं ताकि वो ज़्यादा पेमेंट ले सकें और उनकी मार्केट में डिमांड बनी रहे। ये do it yourself वाले लोग होते हैं, अपने आप सारा काम करना जानते हैं। सिंस इस तरह के माइंडसेट वाले लोग ये अपने आप को परफेक्शनिस्ट समझते हैं, तो किसी भी टीम के अंदर मिलके काम करने में इनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। वो उन्हें कहते हैं नहीं, मैं नहीं कर पाऊंगा, कि मैं करता हूँ वो परफेक्शनिस्ट वे में करता हूँ, बाकी लोग पता नहीं करेंगे या नहीं करेंगे वो मुझे नहीं पता। सो टीम बिल्डिंग की भावना इनके अंदर थोड़ी कम होती है। एक सबसे मज़ेदार बात यह है कि इस तरह के लोग दूसरे को हायर करके ट्रेन करना भी पसंद नहीं करते, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो ट्रेन कर देंगे तो अगला बंदा आगे बढ़ जाएगा और इनको छोड़ देगा और इनका पूरा कंपटीशन खत्म हो जाएगा, जिसको सिखाया वही इनका कॉम्पिटिटर बन जाएगा। तो इस तरह के लोग आगे बढ़ने के लिए किसी और को ट्रेन नहीं करते। अब समझने की कोशिश करते हैं बिजनेसमैन के बारे में। बिजनेसमैन होता है, उनकी मेंटालिटी इन दोनों से बिल्कुल ही डिफरेंट है। वो हमेशा ही प्लान आउट करेगा कि जो भी उनके पास मैन पावर है, उनके कॉन्टैक्ट्स हैं, वो कॉन्टैक्ट्स या मैन पावर नए स्किल्स सीखे और ताकि ये बिजनेसमैन उनको वो काम डेलीगेट कर सके। यहाँ पे सिस्टम बिल्कुल बदल गया। जो बिजनेसमैन है वो ऑटोमेटिकली दूसरे लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा है कि आप सीख जाओ और आप करो, मैं काम नहीं करूंगा। लेकिन उसको ना काम करने के एवज में वो वहां पे पूरे सिस्टम का ऑनर होता है। पूरे सिस्टम के ऑनर होने की वजह से, उनके काम करने के तरीके की वजह से बिजनेसमैन अर्न करता है। इन लोगों को पता है कि इनके जो जूनियर्स है, सबऑर्डिनेट्स है, जितने ज़्यादा स्किलफुल होंगे उतने ज़्यादा बिजनेसमैन की इनकम बढ़ जाएगी। हाउएवर जो दूसरा सेल्फ एम्प्लॉयड था वो सोचता था कि मैं अगर किसी और को सिखा दूंगा तो मेरी वैल्यू बढ़ जाएगी, घट जाएगी। और दोस्तों इन्वेस्टर तो इन सबसे सबसे ऊपर है। वो सिर्फ दिमाग लगाता है कि किसके ऊपर मैं पैसा लगाऊं कि मेरा पैसा अपने आप कमा के दे। तो इनके बात करने के रवैये से जो समझ में आता है कि ये लोग पैसे को ही बढ़ाना चाहते हैं। इन, इनको कोई मतलब नहीं स्किल्स से, इनको कोई मतलब नहीं है अपने परफेक्शनिस्ट होने से, ना ही कोई जॉब करने से मतलब है। इनको पता है कि मेरे पास इतना पैसा है और इस पैसे को मैं अगर इन्वेस्ट करूंगा तो इतने रुपए मुझे आने चाहिए। तो I think इन सारी बातों से ये तो क्लियर हो गया होगा कि इस चार तरह की कैटेगरी में से आप कौन सी कैटेगरी में हैं। आप अपने मन से पूछिए कि मैं इस कैटेगरी में हूं और उसके बाद अब हम सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं, जहां पर हम ये जानने की कोशिश करेंगे किस तरह से अपने सोच को, अपने वर्क करने के तरीके को चेंज करें जिससे हम एक इन्वेस्टर सेक्शन में आए और इन्वेस्टर सेक्शन में आने के बाद अनलिमिटेड पैसा बैठे-बैठे कमाएं। सबसे पहले केस में क्या होता है, जैसे अगर मान लीजिए मैं एक किसी कंपनी का एम्प्लॉय हूं और मेरे दिमाग में एंटरप्रेन्योरियल स्किल आता है और मैं सोचता हूं कि नहीं, मुझे भी बिजनेस करना चाहिए, क्योंकि कभी ना कभी हम सभी के दिमाग में ये बात तो आती ही आती है कि मैं इसके लिए जॉब करूँ तो मैं अपना बिजनेस क्यों ना करूँ। जब वो ऐसा करते हैं तो सबसे पहला स्टेप वो करते हैं, वो पहला स्टेप अपने जो जॉब सेगमेंट में वो जॉब कर रहे हैं उसको एज अ सेल्फ एम्प्लॉयड की तरह करना शुरू कर देते हैं।
जब वो जॉब कर रहे थे तो वहाँ पे फाइनेंशियली डिपेंडेंट थे अपने बॉस के ऊपर, अब यहाँ पे मल्टीपल क्लाइंट्स के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं। लेकिन ऐसा करते के साथ उनके पास स्किल्स बढ़ाने की ज़रूरत पड़ती है और वो कॉन्टिन्यूसली नया स्किल्स सीखना शुरू कर देते हैं और नए नए स्किल्स की वजह से उनका काफ़ी सारा टाइम इंगेज हो जाता है। और हाउएवर वो बिजनेस मतलब जॉब कैटेगरी से जाके वो सेल्फ एम्प्लॉयड में एंट्री कर जाते हैं। और यही एक जगह है जहाँ पे वो बहुत बड़ी मिस्टेक कर देते हैं। एम्प्लॉय सेक्शन से मूव करके जब वो सेल्फ एम्प्लॉयड में आते हैं तो वो अपना बहुत सारा टाइम एंगेज कर देते हैं और स्टिल वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते। दोस्तों, अगर आप ऐसा करने का सोच रहे हैं तो कभी मत कीजिएगा। हमारे पास रास्ता दो है। दूसरा रास्ता ये है कि आप एज अ एम्प्लॉय कहीं पे हैं और आपने अपने आप को बिजनेसमैन सेक्शन में शिफ्ट कर दिया है, यानी कि आपने कुछ पीपल को हायर किया या उनको या उनको एंगेज किया, उनके स्किल्स बढ़ाए और जो स्किल्स से वो काम करते हैं उस सिस्टम के ऑनर आप बने। अगर आप सिस्टम के ऑनर बनेंगे तो एम्प्लॉय होते हुए भी आप एक फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रास्ते पे जा रहे हैं धीरे धीरे। अगर आप एम्प्लॉय हैं और आपने एक सिस्टम को ओन कर लिया और बाद में वो सिस्टम जब आपको कमा के देता है तो अब आप अपनी जॉब छोड़ सकते हैं, आप पूर्णतः फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो चुके हैं। अब ये बात जैसे मान लीजिए आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन कैटेगरी में घुसते हैं, ये काफ़ी मुश्किल होता है। बहुत ही कम लोग इस अटेम्प्ट को पूरा करते हैं कि वो पहले सेल्फ एम्प्लॉयड थे और अब बिजनेसमैन बन रहे हैं। देखिए, बिजनेसमैन बनने के लिए हमें सिर्फ दो स्किल्स की जरूरत है। एक तो हमने जो भी सिस्टम बनाया है उसके ऊपर हमारा अपना कंट्रोल हो, और दूसरा हमारे अंदर लीडरशिप की क्वालिटी हो। और अगर आप इन्वेस्टर की तरह एक्ट करते हैं तो आपका पैसा तो पैसा ही पैसा बना रहा है। मतलब आप किसी बिजनेस में पैसा लगाते हैं और वो एज अ रिटर्न आपको पैसा देता है, या फिर और भी तरीके हैं जो मैं आने वाले नए वीडियोस में बताऊंगा। अमीर और सफल बनने का रास्ता है कि या तो आप किसी दूसरे पर्सन का समय ले लें, मतलब कि आपने उसके समय को बाई कर लिया, मतलब आपने एम्प्लॉय बना लिया, या फिर आपने किसी दूसरे पर्सन का पैसा ले लिया, यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट ले लिया। और यही सीक्रेट है जिससे आप अमीर बन सकते हैं। जब हम काम करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि हम किसी एक ही सेक्शन में काम कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम एज ए एम्प्लॉय भी जॉब करते हैं और एज अ सेल्फ एम्प्लॉयड भी काम कर रहे होते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट भी कर रखा होता है और as a business on owner की तरह भी वर्क कर रहे होते हैं। लेकिन हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कब होंगे? वो तब होंगे जब हमारे इन्वेस्टमेंट से हमारी 70% ऑफ इनकम आ रही होगी और हमारे सेल्फ वर्क से यानी एज ए एम्प्लॉय थर्टी परसेंट के आसपास होगी। अगर हमारा सेवेंटी परसेंट इन्वेस्टमेंट की तरफ है तो हम रिच कंसीडर किए जा सकते हैं। जबकि यही अब मिडिल क्लास मेंटालिटी में देखें तो इस केस में आपके एम्प्लॉयमेंट सेक्शन या सेल्फ एम्प्लॉयड सेक्शन से आपका 80 परसेंट से ज़्यादा इनकम आ रहा होता है और इन्वेस्टमेंट सेक्शन से 20 परसेंट से भी कम आ रहा होता है। ये सेक्शन आपको हमेशा मिडिल क्लास बनाएगा, आपको अमीर कभी नहीं बनाएगा। हम बार बार शब्द सुनते रहते हैं रिच होना और वेल्दी होना। वेल्दी होने का मतलब है कि आप कितने समय तक रिच रहेंगे। मतलब कि जैसे मान लीजिए कि आप पाँच हज़ार रुपये महीने के आपके खर्चे हैं और बीस हज़ार रुपये आपकी सेविंग है, तो आप 120 दिन तक अपने आप को सर्वाइव कर सकते हैं बिना किसी टेंशन के। तो जब आप वेल्दी होने को मेज़र करेंगे तो वो आप समय में मेज़र करेंगे, पैसे में मेज़र नहीं करेंगे कि आप कितने समय तक। अब कुछ लोग होते हैं जो इनडेफिनेटली वेल्दी रह सकते हैं, मतलब कि आपका पूरा जिंदगी लग जाएगा उस पैसे को खर्च करने में। वो कैसे होगा, ये तरीका भी आगे बताएंगे। दोस्तों, जब हम जॉब करते हैं तो हमारे पास जो हमारे पैसे आते हैं, ऐसा होता है कि पैसे आए जॉब की तरफ से और आते के साथ हमारी सारी लायबिलिटीज में लग जाते हैं पैसे, हमारे पास बचता कुछ नहीं है। यानी कि जब हम पैसा कमाते हैं वो सारा का सारा पैसा अपनी लायबिलिटीज को पूरा करने में लगा देते हैं और पैसा खत्म हो जाता है, जीरो हो जाता है। फिर वो कहते हैं कि मैं बचत कब करूं, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है, इसको भी सॉल्व करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी सीखेंगे कि किस तरह से हम एक इन्वेस्टर बन सकते हैं और हमने इन्वेस्टमेंट किया जबकि हमारी लाइफ स्टाइल है वो एक एम्प्लॉय सेक्शन में है और या सेल्फ एम्प्लॉयड सेक्शन में है। मतलब कि हम एम्प्लॉय बने रहते हुए भी अपने आप को इंडिपेंडेंट, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कर सकते हैं। तो आने वाले वीडियोस काफ़ी मज़ेदार होने वाली है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले टाइम में मैं और भी अच्छे एजुकेशनल वीडियोस देने वाला हूं जिससे आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो सकते हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग आने वाला है। आपको अगर पसंद आया तो हमें सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। अभी के लिए विदा लेते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो में।